एड है अतर फीड है वाइट है वाइट है अई अब आउर लाश टोपिक भी इस तड़िया अब आउट वाउट फिट आउट वाउट अब देर सिगनिफिकैंस तोडे वी इस स्टेड अबाउट कौंटम नंबर्स दियर प्रोब्लम्स जदने भी में अब सभी सोल करने कोसिस करेंगे quantum number से तो quantum numbers को एक बार समराइज कर लेते हैं quantum numbers हमारे पास चार quantum number थे पहला quantum नमबर था principle quantum number जिसको हम ncd note करते हैं दूसरा था हमारे से यहां पास एजेम उतल। quantum number को बादो करते हैं तीसरा था हमारे पास magnetic quantum number जिसको हम ncd note करते थे चोथा हमारे पास spin quantum number जिसको हम scd note करते हैं इस चैरों सेट मिलके हमें बताते हैं electron कहां है किस energy level में है कूण सी main cell है कूण सी sub-cell में है, किस orbital में है कैसी उसकी spin है चारों मिलके एक पूरी explanation दे देते हैं हम electron के बारे में तो हम इनको summarize करते है principle quantum number N यह मैं बताता main energy cell के बारे में N किस के बारे में बताता main energy cell की वो किस main energy cell में है K में है, L में है, M में है, N में है एजिमितल quantum number N N बताता बिटा, में sub-cells के बारे में, किस के बारे में बताता है sub-cells के बारे में कि main energy cell के किस sub-cell में हमारे पास जो electron है, वो है magnetic quantum number M M बताता है, orientation of orbitals, जो orbitals की है orientation, space में orientation कैसी है ठीक है, वो कून बताता बिटा magnetic quantum number, spin quantum number बताता बिटा में जो electron है वो clockwise direction में move कर रहा है या anti-clockwise direction में आप एक example दे समझें जैसे आप school में पढ़ते हो किसी में और उस इलाके में बहुत ज़्यादा school है ज़्या या 7, 8, 10 जितने भी schools हैं तो जो principal quantum number N है वो बताएगा कि ये बच्चा किस आप अपने आप अपको electron है जुम करें बिटा तो ये बताएगा कि वो बच्चा किस school में पढ़ता है तो main energy cell या नि कि स्कूल में बच्छा पढ़ रहा है एजी इम उतल quantum number बड़ा L बताता है में L में सब cells के बारें बताता है यानि हमें स्कूल का पता चल गया कि उसकारवेली स्कूल में बढ़ रहा है तो वो जो है किस कमरे में बैठा हुआ है ठीक ना वो कौन बताएगा बैटा L बताएगा में Magnetic quantum number M उस कमरे की direction क्या है वो कौन बताएगा बैटा M बताएगा spin quantum number S बता किस तरीके से बैठा हुआ है वो कौन बताएगा बैटा S तो electron की जो main energy cell है वो है N उसके बाद किस subcell में है यानि main energy cell के किस subcell के अंदर है वो L है उस subcell के अंदर जो orbitals है उनकी orientation कैसी है वो क्या बताएगा बैटा M और spin कैसी है उस electron की कौन बताएगा S यहाँ पर कुछ एक प्रोब्लम्स ड्रो कर रखें बटा इनको सोल करते हैं तो 3D X square Y square यह पूछ रहा है set of four quantum numbers आपको set of four quantum numbers बताना इसके लिए 3D X square Y square अगर आपको सारे के सारे quantum numbers हमराईज हैं तो आप एजिली बता सकते हैं जो आगे main digit रखी रहती है यह होता प्रे main cell हमारी बता तो N को denote कौन करता है जो यहाँ पर जो digit लिखी रहती है वो क्या होती बता N तो यह हमारा जो प्रिंसिपल quantum number है तो N की value क्या रहे है की बता हमारे पास N is equal to 3 हम पहली प्रोब्लम को लेगे चले बता N is equal to 3 N की value 3 है तो L की value क्या रहे है की बता है हमारे पास L की value होती है N minus 1 ठीक है L की value क्या होती बता N minus 1 तो L की value क्या रहे है की बता हमारे पास हमारा जो प्रिंटल है D उसके लिए हमारी values होती है बता N minus 1 यह 0 से शुरू होती है बता 0 से और L minus L is equal to N minus 1 तक कैसे जैसे बेटा हमारे पास principal quantum number है एक principal quantum number क्या है हमारा n is equal to 1 है तो l की value क्या रहेगी बेटा n minus 1 यानि 1 minus 1 0 यह हमारी 0 से 0 value आगे तो इसमें आगे हम जाने कोई ज़रूरत नहीं है अगर principal quantum number हमारा 2 है बेटा तो l की value क्या है यानि 0 और 1 दो value जा जाएंगे मारे पास L की 0 और 1 यानि यहाँ पर जागर sum cell बतानी हो हमें तो कितनी sum cell है बिटा 2 है 0 किसके लिए होता है L की value मैं लिएक देता हूँ एक बार आपको याद कर लेनी है L की value जो 0 है बिटा वो S sum cell के लिए होती है L की value एक है जो वो P sum cell के लिए होती बिटा L की value जो 2 है वो D sum cell के लिए होती है L की value 3 है बिटा वो किसके लिए होती है P sum cell के लिए होती है इस तरीके से आपको ये L की values याद रखनी है ठीक ना तो L की जो value हम निकाले N-1 से वो 0 और उसके बाद जो value जाएंगी वहां तक हमें पूंचना होता है ताकि हमें सब cells के बारे में पता चल जाए तो principle quantum number 3 है D दे रखा है तो D के लिए L की value बटा हमारी क्या रहेगी 2 x square minus y square इसके लिए M की value मैंने आपको लिखवाई थी plus 2 और spin हमें देने रखी तो आप plus half और minus half दोनों में से कोई भी अजयूम कर सकते है तो जो main digit लिखी रहती है होती है हमारी principle quantum number principle quantum number N ठीक है बटा इसके बाद L की value होती है हमारी N minus 1 0 से बटा ठीक है तो आपको याद कर लेनी है अगर principle quantum number हमारा 1 है तो उसमें value आएगी L की 0 उसमें A की सबसेल होगी अगर principle quantum number हमारा 2 है तो 2 values आएगी 0 और 1 तो आपको ये याद कर लेनी है 0 के लिए S, L की value बटा 1 के लिए P, 2 के लिए D 3 के लिए F तो आपको ये याद कर लेनी है ताकि आप सिद्ध direct L की value लिख सको उती है P, X P, X के लिए M की value जो है वो plus 1, P, Y के लिए minus 1 और P, Z के लिए 0 बटा ये आपको याद रखनी है P, X plus 1 P, Y minus 1, P, Z 0 अब D वालों के लिए लिख देते हैं बटा P, D के लिए लिख देते हैं D, X square minus Y square के लिए उती बटा plus 2, D, Z square के लिए D, X, Z इसके लिए plus 1 D, Y, Z इसके लिए बटा minus 1 ये values आपको याद कर लेनी हैं ये M की values है बटा ठीक है तो इसमें आप देखें के 4, D, Z square principle quantum number N, N की value कितने हैंगी बटा, 4, L की value D के लिए क्या होती है बटा, 2 और D, Z square है D, Z square M की value क्या रहे हैंगी बटा 0 S की value पलस half या minus half जो भी आपकी ठीक है इसके बाद इन्होंने क्योस्टन दे रखे थे इसमें से अगला क्योस्टन करते हैं 3PX 3PX में N की value क्या रहे हैंगी बटा हमारे पास ये P के लिए L की value 1 इसके बाद PX है M की value PX के लिए positive 1 और S की value आप पलस half या minus half कुछ भी रख सकते हैं इस तरीके से आपको ये सारी की सारी problem solve कर लेनी हैंगी बटा quantum number से जितनी भी related है हमारी इसके बाद जो आगे का topic है हमारा वो शुरू करते हैं बटा ये quantum numbers से related जितनी भी problem है आपको solve कर लेनी है ये values याद रखनी है आपको जो main digit रखी रह लखी रहती है वो होती है हमारी principal quantum number L की values आपको लिखवा दी गई है L की values गया होंगी बटा 0, S के लिए, P के लिए 1, D के लिए 2, और F के लिए 3, इसके बाद है shape बटा, shape of orbitals shape of orbitals different type के हमारे पास orbitals है उनकी shape क्या रहेगी S की shape कैसी रहेगी, P की shape कैसी रहेगी D की shape कैसी रहेगी, और F की shape कैसी रहेगी, तो shape of orbitals तो जो serodanger wave equation थी हमारी उसको x, y और z अलग-अलग coordinates में जब soul किया गया तो हमारे पास value आई, किसकी बटा साही की, साही की value आप लोगों को पता है, इतनी ज़्यादा important नहीं है अगर हम साही का square कर देते है तो यह क्या जाएगा, बटा हमारे पास probability of finding electron, electron को find करने की probability probability आजाएगी, हम अगर साही का square कर देते हैं, तो ठीक है तो साही इतना ज़्यादा important नहीं ता हमारे लिए साही square ज़्यादा important है क्योंकि यह बताएगा, probability of finding electron यानि किस direction में electron को find करने की probability ज़्यादा है, maximum है probability के बारे में मैं आपको पहले बता चुक्या हूँ, जैसे किसी दिन मानली आसमाने बादल चाहे होए है तो आप क्या कहेंगे की probability है की बरसात हो, लेकिन संभाव नाए है हमारी की बरसात हो, लेकिन यह तो शूर नहीं ना कि आप की बरसात होगी ही तो probability के मतलब क्या है की वहाँ पर एलेक्ट्रोन फाइंड ओने की मैक्सिमम संभाव होगा है, मैक्सिमम probability यह कि एलेक्ट्रोन वहाँ पर हमें मिलेगा जब हम साई और रेडियस रेडियस नूकलियस से दूरी और साई इनके बीच में ग्राफ बना रहे थे यह तो था बैटा साई अगर हमने रेडियस के साथ उसका ग्राफ बनाने इकोसिस की तो 1S के लिए यह 2S के लिए इस तरीके साथ तरीके से बनेगा अगर हम साई स्केर और रेडियस के बीच ग्राफ बनाने इकोसिस करें तो सिमिलर ग्राफ रहेगा हमारे पास इसी तरीके से 1S का अगर हम size square और radius के बीच में ग्राफ बनाने के करें तो 2S का जो ग्राफ हमारा वो इस तरीके से हो जाएगा बिटा अब यहां पर बात समझें कि किस तरीके से होगा जैसे जैसे हम nucleus से दूर जाते जाते हैं बिटा वो कम होती चली जाएगी electron find करने की यहां पर maximum probability यह दिरे दिरे गटती रहेगी जैसे जैसे हम दूर जाते जाएगे और यह जो point है यहां पर zero probability हो जाएगी जो probability हमारी zero हो जाएगी इसको क्या बोलते हैं नोड नोड बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं नोड तो आपसे पूछा जाएं नोड क्या होता है नोड वो स्कुल्म है जहां पर electron find करने की probability क्या हो बेटा जीरो होती है ठीक है तो नोड क्या होएग हमारा जहां पर electron find करने की probability क्या रहे जीरो निए तो जो s 1s और 2s के बीच में जब teu पना आ गया तो electron find क्टकी probability कि आप मिली है कि nucleus के चारो तरफ yzm nah है नुखलीस के चारो तरफ कैसी probability मिली तो एक ही orbtal है हमारे पास s में तो उसका shape कैसी होगी s की spherical shape रही कैसी रहेगी उटा spherical s की shape कैसी रहेगी spherical रहेगी योगаш cat तो यह कहा रहेगा S orbital यानि electron find करने की probability हर जग है एक जैसी मिली है हमें तो कैसी रहेगी हो चारो तरफ नुकलिस के एक जैसी probability मिले तो कैसी shape रहेगी बिटा S की spherical shape रहेगी हमारे पास इसके बाद जब serodinger wave equation को आगे पड़ा गया X, Y, Z coordinate के उपर तो P की जो हमारे पास आई वो तीन तरीके से आई बिटा हमारे पास जो P के पास जो orbitals है P, P के लिए L की value क्या होती है बिटा P के लिए L की value होती है 1, ठीक है ना तो M की value क्या है कि हमारे पास M की value जो L की value होती है उसका plus 0 और उसका minus यानि जो हमारे पास L की value होती है वो plus से लेके, हम उसको minus तक लेके जाएंगे तो हमारे पास, ओरियंटेसन तेन तरीके की होगी इस तरीके से हमारे पास तेन तरीके की orientation मिलेगी ये तीन orbitals एमिर M की value में क्या होताती है orbitals के बारे में और orientation के बारे में तो तीन orbitals है हमारे पास, एक coordinate एक्स के उपर है जिसको हम पी एक्स बोलते हैं एक कोडिनेट वाई के उपर है जिसको हम पी वाई बोलते हैं एक कोडिनेट जेट के उपर है जिसको हम क्या बोलते हैं पी जेड तो इनकी हमें दो लोब्स अलग-अलग दिखाए दी इस तरीके से मनाना हमें आपको ये तीन क तो यह हमारा PX orbital रहेगा यहनी जो safe होगी हो किस तरीके से होगी यह क्या रहे है बटा PX positive और negative ठीक है क्या बटा यह PX यह X axis है यह PY axis है अब अगर आपको PY बनाना है जिसकी लोब कैसी रहेंगे बटा इस तरीके से positive नेगेटिव यह PY और यह PX अगर आपको PZ बनाना है बटा PX PY PZ तो यह जो लोब्स आपको दिखाई दे रही है बटा यह जो PX PY PZ हमने बनाए है यह जो लोब्स दिखाई दे रही है इसका मतलब क्या है जो electron find करने की probability ना nucleus से इस region में सबसे ज़्यादा है X axis के along जो यह region बनाया है हमने जो लोब्स दिखाई दे रही है आपकी इस region में electron find करने की probability सबसे ज़्यादा है इसी तरीके से Y अगर हमने बनाया है तो इस region में Y coordinate के according हमने अगर electron probability को पड़ा तो यह region के अंदर सबसे ज़्यादा probability रहेगी Z coordinate के according अगर serodinger vacation को पड़ा तो इस जो अमारी जो लोब्स है इसके probability ज़्यादा रहेगी जो लोब्स दिखाई दे रही है यह वो area है नूकलिस के surround में जहाँ पर electron find करने की probability क्या है maximum है इसी तरीके से shapes है वेटा हमारे पास d orbitals की तो d orbitals हमारे पास l की value d के लिए वेटा दो उत्ती है l की value की और दो m की value m कैसे निकलता है l की positive value से 0 से होते हुए माइनस तक पहुंच जाएं आप तो हमारे पास पांच orbital हैंडी के पहला orbital अंपड़ते हैं d x y दूसरा y z तीसरा z x सोथा d x square माइनस y square पांचवाण d z square बेटा अब इनकी structures बनाते है x और y यह जो बेटा axis के 20 probability मिले गए हमें इस तरीके से यह positive low यह positive low तो यह हमारे पास structure है d x y की बेटा अब हम बनाते है d y z की तो दो से बना लिए हमने d x y d y z इसके बाहर बनाते हैं बटा z x x square और y square तो पहले आद अब इसके बेटा आप इस तरीके से अभी तक तो जो लोब्स थे हमारे axis के बीच में थी बेटा अब जो लोब्स थीओ एकसीज के बीच में थी एक्स और y अब जो लोब्स हैं वो hex इस एउपर होंगी इस तरीके से positive positive negative negative और जो आखरी सेप है मारे बीटा x square y square ये है dz square ये z-axis है ये x-axis है तो ये हमारे dz square definite shape भी बोलते हैं clover leaf shape भी बोलते हैं d z square को तो यह जो sign लगा है बेटा positive और negative यह कोई charge नहीं है आप कहीं को यह सोचें कि यह positive charge है negative charge है यह सिरफ wave को in phase और out phase दिखाने के लिए positive और negative यह wave का amplitude है positive और negative यानि wave phase में है या out of phase है तो इस तरीके से हमने जो shapes है वो पड़नी है S की spherical shape रहेगी P की हमारे पास dumbbell shape आई थे आपने देखा था दो अलग-अलग lobes थी यह इस तरीके से हमारे पास D की सभी orbitals की आपको shape पताऊनी चीए इसके बाद हमने एक जिकर किया था node का बिटा node किया था node वो space जहांपर electron finding की probability क्या हो zero हो जहांपर electron ना हो तो number of nodes कैसे निकालेंगे बिटा number of nodes किसी भी orbital के of any orbital किसी भी orbital के number of nodes निकालने के लिए n-l-1 के लिए formula होता बिटा हमारे पास n principal quantum number minus l जो भी है वो और उसमें से एक और गटा देंगे आप दो तरीके के node हमारे पास spherical और radial यह तो एक जैसे होते हैं spherical और radial और उसके बाद इनके लिए formula बिटा है spherical और radial nodes निकालने के लिए इसके बाद planar planar जो nodes हो निकलते हैं l जितने उस orbital की l एकिवेल्य होगी उतने उसके पास कैसे nodes होंगे बिटा planar और जितनी हमारे न-1 जो वैल्य होगी उसके पास spherical और radial total nodes निकालते हैं बिटा total nodes n-1 के formula से total nodes हमारे पास कैसे आजाएंगे n-1 के formula से हमारे पास nodes आजाएंगे यानि किसी और्विटल में कितनी ऐसी जग हैं जहां पर और फाइंडिंग की probability 0 है वो n-1 से planar nodes कितने हैं l और radial और spherical nodes कितने हैं हमारे पास n-l-1 radial और spherical nodes जो होते हैं बिटा s orbital में होते हैं क्योंकि उनकी जो size कैसा हो spherical size में है तो जो भी हमारे पास nodes होंगे वो कैसे होंगे n-l-1 ये था हमारा बिटा आज का topic hope all of you well understand about this if you have any doubt tell me on my zoome class on or my personal whatsapp number thank you beta thank you all of you